नमस्कार, स्वागत है आपका मुनाफे की मंडी में, जहां हम आपको Commodity Market की तमाम बड़ी खबरें बताते हैं। साथ ही आपके लिए बेहतर ट्रेडिंग कॉल्स भी लेकर आते हैं, चाहे वो इंट्राडे के लिए हो, पोजिशनल हो या फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से हो। साथ ही हाजिर बाजार की खबरों के साथ आपको देश भर के मंडियों में क्या चल रहा है एग्री मार्केट में, वो भी हम लाने की कोशिश करते हैं। चलिए सबसे पहले मेहमानों से परिचय करवा दें। भाविक पटेल हैं हमारे साथ, ट्रेडबुल सिक्योरिटीज से दिव्या गगलानी हैं, एक्सिस सिक्योरिटीज से जिगर त्रिवेदी हैं, रिलायंस सिक्योरिटीज से, और साथ ही आगे हमारे साथ जीरे की ग्राउंड रिपोर्ट लेकर हमारे साथ सजन अग्रवाल होंगे, दर्शन एग्रो के फाउंडर हैं, जीरा कारोबारी हैं, ऊंझा मंडी से गुजरात से जुड़ेंगे हमारे साथ, जिनसे हम जीरे की रिपोर्ट लेंगे। लेकिन चलिए सबसे पहले टॉप टेन खबरें देख लेते हैं कि आज कहां पर सबसे ज्यादा एक्शन दिख रहा है। Gold Silver की बात करें तो दोनों ही काउंटर में दायरे में कारोबार हो रहा है, हल्की तेजी हालांकि दिख रही है। साठ हजार के नीचे है सोना, लेकिन चांदी बहत्तर हजार रुपए के ऊपर है। क्रूड आज दबाव दिख रहा है, कल की तेजी अब गायब हो गई है, साढ़े छिहत्तर डॉलर के नीचे ब्रेंट क्रूड का भाव है। नेचुरल गैस दायरे में है एक सौ अट्ठासी रुपए के करीब एमसीएक्स पर और सवा दो डॉलर के आसपास नाइमेक्स पर नेचुरल गैस ट्रेड कर रहा है। कॉपर और जिंक आज यहां पर तेजी दिखा रहा है, सात सौ तेईस रुपए के आसपास कॉपर का वायदा और जिंक दो सौ दस रुपए पर एक परसेंट की तेजी जिंक में दिख रही है। एग्री मार्केट की बात करें तो जीरा दबाव दिखा रहा है, पैंतालीस हजार रुपए के आसपास एनसीडीएक्स पर दिख रहा है। हल्दी सात हजार पांच सौ रुपए के आसपास, मई हाई से हल्दी का वायदा एक हजार रुपए नीचे अब तक आ चुका है। धनिया की बात करें तो इंट्राडे में छह हजार के नीचे था, अब हल्की तेजी दिख रही है। ग्वार सीड और ग्वारगम दोनों में हल्की तेजी है, दस हजार सात सौ के आसपास ग्वारगम और ग्वार सीड की अगर बात करें तो पांच हजार चार सौ पच्चीस रुपए पे। कॉटन पर दबाव है उनसठ हजार आठ सौ के आसपास एमसीएक्स पर एक परसेंट नीचे है। कॉटन केक पर भी दबाव दिख रहा है पच्चीस सौ पचास रुपए के आसपास। चलिए लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कच्चे तेल की, क्योंकि कच्चा तेल जिस तरह से ओपेक के फैसले के बाद उम्मीद लगाई जा रही थी कि अब अस्सी के ऊपर चला जाएगा ब्रेंट क्रूड का भाव। भाविक, क्या लग रहा है आपको, किस तरह की चाल कच्चे तेल की आगे रहेगी और ट्रेडर्स के लिए क्या सलाह है?
देखिए, अगर पोजिशनली लॉन्ग रखना है तो I think sixty two hundred के ऊपर जाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि OPEC+ ने जो पहले प्रोडक्शन कट था वो तो टू टू two thousand twenty four तक कंटिन्यू किया है, बट एक महीने के लिए सऊदी अरेबिया ने वॉलंटरीली वन मिलियन बैरल्स का कट लिया है। बट आगे जाके भी अगर देखें यूएस के सर्विस और पीएमआई और मैन्युफैक्चरिंग, तो वो दोनों दिखा रहे हैं कि शायद स्लो डाउन हो सकते हैं, तो उसकी वजह से हमने कोई फॉलो बाइंग नहीं दिख रही है क्रूड में। और इंट्राडे भी मुझे लग रहा है कि शायद यहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है, बट अगर शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज हम देखें दो सौ दिन की शॉर्ट मूविंग चार्ट में, तो उसने बार-बार वहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लिया है। सिक्सटी हंड्रेड पे रेजिस्टेंस लिया है और फिफ्टी एट हंड्रेड पे सपोर्ट लिया है। तो इस हिसाब से टेक्निकली मुझे लग रहा है कि यहाँ से एक बार 5870 तक आना चाहिए और वहाँ से एक शॉर्ट रिकवरी देखनी चाहिए। तो I think एक डिप मिलती है कॉन्ट्रैक्ट अराउंड 5870 तो बाय कर सकते हैं 5980 के टारगेट के लिए और 58,110 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
ये सलाह आपके लिए कच्चे तेल पर है। इंट्राडे के लिए 5870 पे खरीदे, 5980 के टारगेट के लिए। जिगर, आपकी सलाह क्या है कच्चे तेल को लेकर?
मोहन सी कल जो ओपेक के डिसीजन के बाद जो मूवमेंट था वो बहुत ही एक्सपेक्टेड था, लेकिन मार्केट ने यहाँ पे सस्टेन नहीं किया है। रशिया की ओर से कोई अग्रेसिव स्टेटमेंट्स नहीं आए हैं और सऊदी अरेबिया ने ये जो किया है वो क्लियरली बोला हुआ है कि एक महीने के लिए ही ये यहाँ पे प्रोडक्शन कट करेंगे, आगे जाके वो सिचुएशन को ऑब्जर्व करके आगे का डिसीजन लेंगे। तो इसके बाद हमने देखा कि W T I crude oil seventy one, seventy two dollars के आसपास स्ट्रगल किया है and currently also trading around 71 only. Intraday में आज हम देख रहे हैं कि प्राइसेस में थोड़ा बहुत सेल ऑफ आया हुआ है। डॉलर इंडेक्स भी स्ट्रेंथ में है, 103.89 के आसपास यहाँ पे स्टेडी है। I think मुझे लग रहा है यहाँ पे और बिकवाली का माहौल बन सकता है। I am comfortable going short in crude oil. In fact crude oil अगर थोड़ा सा बाउंस भी आता है 5970 तक का, one should go short in June contract 5970, stop loss should be six zero three zero, target would be 5870।
5870 के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर आपको खरीदारी की सलाह जिगर दे रहे हैं। दिव्या, आपकी कॉल क्या है? ऑप्शन में भी कोई ट्रेड है आपके पास क्या?
हाँ, गुड मॉर्निंग विश्वमोहन जी। जैसे कि कल crude oil गैप अप हुआ था, सरप्राइज कट के बाद, पर जो रैली है वो सस्टेन हो नहीं पाई क्योंकि उसका मेन फैक्टर ये थी आईएसएम सर्विस पीएमआई जो डेटा आया था वो वीक आया था और एक कंसर्न भी है यूएस में, डिमांड कंसर्न है और साथ में चाइना की मैं बात करूँ तो वहाँ पे भी जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो इतनी फास्ट हो नहीं रही है, तो वहाँ से भी एक डिमांड कंसर्न आ, ऑल्दो कि सप्लाई टाइटन होगा जुलाई महीने से, पर जब तक डिमांड कंसर्न रहेगा ये जो वर्ल्ड लार्जेस्ट ऑयल कंज्यूमर है यूएसए और चाइना में, तब तक मुझे लगता है कि सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी हमें करनी चाहिए Crude oil के अंदर। 5900 का जो पुट ऑप्शन है वो 90 के अराउंड बाई करें, स्टॉप लॉस हम 60 का रखें और टारगेट ऊपर में 130 का मेंटेन करें।
कॉन्ट्रा बैठे यहाँ पर 5900 की पुट खरीदने की सलाह है 90 के लेवल पर 130 के टारगेट के लिए। चलिए अब चांदी की चाल देखते हैं। 72,000 के ऊपर चांदी आ चुकी है, हल्की तेजी यहाँ पर दिख रही है। जिगर, क्या सलाह है चांदी में क्या करना चाहिए 72,000 के ऊपर?
मैं सेशन की बात करूं तो अलॉन्ग विथ बेस मेटल्स चांदी में भी हमें एक रैली देखने को मिल रही है। एंड uh, अगर इंटरनेशनल फ्रंट पे बात करें 23.58, 57 के आसपास स्टडी है। uh, कोई मेजर इकोनॉमिक डेटा तो आज या आने वाले इन दिनों में वेस्टर्न कंट्रीज से नहीं है। हाँ, uh, जो फोकस है वो फेड पे है कि 14 जून को फेड क्या करेगी। अनसर्टेनिटी है मार्केट में, चाहे वो चांदी को लेके हो या गोल्ड को लेके हो। बट जैसा कि मैंने बताया आज बेस मेटल्स में एक रैली का माहौल है, इस वजह से चांदी में भी हम देख रहे हैं कि थोड़ा बहुत यहाँ पे बाइंग मोमेंटम दिख रहा है। अ, जुलाई कॉन्ट्रैक्ट 72,000 के आसपास मिले, one should go long and 71,700 का स्टॉप लॉस लेके चले 72,600 के टारगेट के लिए।
चांदी पे आपका है भाविक, आप क्या सलाह दे रहे हैं? बहत्तर हजार के ऊपर क्या करना चाहिए ट्रेडर्स को?
लग रहा है कि अगर थोड़ा तो बाई करना चाहिए, क्योंकि चांदी में अगर कॉमेक्स में देखें तो 23 से 2280 का जो एक सपोर्ट है वो अच्छा बन चुका है। ऑल्दो 2420 का एक सॉलिड रेजिस्टेंस है, अगर उसके ऊपर जाता है तो मुझे लग रहा है 25 तक भी रैली हो सकती है, क्योंकि ये भी कोई मेजर डेटा है नहीं यूएस से या यूरोप से, तो मुझे लग रहा है कि एटलीस्ट ये भी गोल्ड और सिल्वर दोनों एक, एक नैरो रेंज में ट्रेड करेंगे because of lack of trigger. But आज के दिन चांदी पॉजिटिव लग रही है, अगर थोड़ा करेक्शन भी आता है 71,590 से 71,650 के करीब तो लॉन्ग कर सकते हैं 71,200 के स्टॉप लॉस से और टारगेट रख सकते हैं 72,350 का।
टू थ्री फिफ्टी के टारगेट के लिए डिप पे खरीदारी की सलाह, जो करंट लेवल है यहाँ से पाँच सौ रुपये का करेक्शन है, फिर खरीदे। दिव्या, आपकी कॉल क्या होगी गोल्ड और सिल्वर में, क्या करना चाहिए आज?
गोल्ड की मैं बात करूँ तो कल गोल्ड में हमें शाम को एक अच्छा रैली देखने मिला इवनिंग सेशन में। जब भी डेटा आया तो डेटा ने इंडिकेट किया कि वीक है, तो उसके वजह से जो प्रोबेबिलिटी है अभी रेट हाइक पॉज का वो बढ़ गया है। ऑलमोस्ट अभी एटी परसेंट है कि रेट हाइक नहीं होगा, तो उसका हमें एक पॉजिटिव असर देखने मिला। साथ में डॉलर इंडेक्स में भी नरमी देखने मिली, वन जीरो फोर पॉइंट सिक्सटी तक जा चुका था, अभी one zero three point ninety पे ट्रेड कर रहा है, तो वो एक पॉजिटिव फैक्टर है। और साथ में अभी यूएसए और चाइना में भी टेंशन बढ़ रही है, तो जो सेफ हेवन की डिमांड है वो भी गोल्ड में दिख रही है हमें। तो मेरा व्यू गोल्ड में बाय ऑन डिप्स का रहेगा। Fifty nine thousand seven hundred का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वहाँ पे बाय करें। स्टॉप लॉस हम फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड का रखें और टारगेट ऊपर में फिफ्टी नाइन नाइन फिफ्टी का मेंटेन करें। सिल्वर में भी हमें तेजी देखने मिली, ऑल्दो सेंटीमेंट मिक्स है इंडस्ट्रियल मेटल में, पर आज कॉपर और जिंक अच्छा एक अच्छी रैली देखने मिली है, तो वो एक सपोर्ट कर रहा है प्राइसेस के लिए। तो सिल्वर भी मैं बाई में रहूंगा। सिल्वर हम seventy one thousand eight hundred के आसपास बाई कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हम सेवेंटी वन फोर हंड्रेड का रखें और टारगेट ऊपर में सेवेंटी टू थ्री हंड्रेड का मेंटेन करें।
ओके जिगर, आपको भी लग रहा है खरीदारी करके जाएं? उनसठ हजार आठ सौ पचास है करंट लेवल, इस लेवल पे खरीदे क्या सोना?
जी बिल्कुल विश्वमोहन, मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा डिप अगर मार्केट में आता है 59,800 तक का, then one should go long. 59,700 का यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके चले, 60,000 का टारगेट लेके हम यहाँ पे आगे लॉन्ग कर सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, आज से लेके अब ये हफ्ते में कोई मेजर इकोनॉमिक डेटा नहीं है वेस्टर्न कंट्रीज से। फेड को लेके अनसर्टनिटी है, लेकिन मुझे लग रहा है कल के दिन में जो इकोनॉमिक डेटा यूएस के आए थे उसके बाद डॉलर इंडेक्स जो 104.10 के आसपास था, 103.8588 के आसपास कूल डाउन हुआ है। यहाँ पर थोड़ा बहुत अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। गोल्ड की अगर मैं बात करूं तो कॉमेक्स फ्रंट पे 1930, 1985 ये एक रेंज बन चुकी है। जब तक ये रेंज ब्रेक नहीं होगी तब तक डिसिसिव कॉल लेना डिफिकल्ट है, लेकिन इंट्राडे के लिए लॉन्ग इनिशिएट कर सकते हैं हम।
चलिए अब बात कर लेते हैं नेचुरल गैस की। नेचुरल गैस हल्की गिरावट है, पौना परसेंट के आसपास की, एक सौ सत्तासी रुपए के नीचे। क्या करना चाहिए इन लेवल्स पे नेचुरल गैस में? दिव्या, आपको अगर ऑप्शन में कोई ट्रेड है तो वो ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि काफ़ी वॉलेटाइल काउंटर है ये।
नेचुरल गैस की मैं बात करूँ तो कल इवनिंग सेशन में हमें एक अच्छी रैली देखने मिली। वेदर फोरकास्ट है वो थोड़ा सा गर्म है, तो उसके वजह से पावर जनरेशन की जो डिमांड है वो बढ़ेगी, तो उसका से हमें एक रैली देखने मिला। और टेक्निकली मैं बात करूँ तो डेली चार्ट पे एक स्पिनिंग टॉप फॉर्मेशन हुआ है, उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनी है, तो वो भी एक पॉजिटिव साइन है प्राइसेस के लिए। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए नेचुरल गैस में। 185 का जो कॉल ऑप्शन है वो 10 के आसपास बाय करे, स्टॉप लॉस हम 7.5 का और टारगेट ऊपर में 13 का मेंटेन करें।
185 के स्ट्राइक की कॉल ऑप्शन खरीदने की सलाह नेचुरल गैस में दिव्या दे रहे हैं। जिगर, आपकी सलाह क्या है नेचुरल गैस में?
नेचुरल गैस में मेरा भी व्यू तो लॉन्ग का ही है। सी, हमने 210 से लेके 180 तक का एक शार्प फॉल देखा था और दो दिनों से हमने देखा है कि मार्केट में थोड़ा बहुत बाइंग मोमेंटम आया है। आज हालांकि थोड़ा प्रेशर है, लेकिन मेरा कॉल जो है वो buy only about 190, stop loss would be 187, target would be 196 is also possible. अगर ऑप्शन में खेलना है तो 190 के कॉल ऑप्शन 23 जून एक्सपायरी के हम बाय करके चल सकते हैं around 9.5, 9.8। Stop loss should be 4 rupees and target would be 18।
Sir, दोनों के विकल्प आपके पास है। 196 तक जिगर को लगता है कि ऊपर की तरफ जा सकता है, तो आप 190 के स्ट्राइक की कॉल ऑप्शन खरीद सकते हैं। बेस मेटल्स में अब रिकवरी आ रही है, 210 के करीब जिंक है, कॉपर 723 के ऊपर, लेड हालांकि उस तरह की गिरावट भी नहीं आई थी एक सौ तिरासी रुपये के आसपास, एल्यूमिनियम लेकिन आज भी दायरे में है दो सौ छह रुपये के आसपास। भाविक, आपको क्या पसंद आ रहा है इन चारों काउंटर्स में अगर चुनना हो आज के लिए तो कहां पर ट्रेड करेंगे, टॉपिक क्या होगी?
Uh, मेरी टॉप पिक रहेगी कॉपर में। कॉपर में मुझे लग रहा है कि 728 से 730 का एक ऊपर का जो रेंज है वो I think एक रीटेस्ट करने ज़रूर से आएगा, क्योंकि हमने एक अच्छे रिकवरी देखने को मिले है सात सौ चार से। और अगर इन्वेंट्री भी देखें तो 3 दिन में एलएमई की इन्वेंट्री है वो स्टडी हो चुकी है, उससे पहले 15 दिन में बढ़ ही रही थी और एक ओवरसोल्ड जोन से भी बाहर निकल रहा है। तो मुझे लग रहा है कि जब भी नेक्स्ट वीक जब शायद रेट पॉज होगा और डॉलर भी और वीक होगा तो हमें शायद और ये रैली एक्सटेंड हो सकती है। बट अभी के अभी तो मुझे लग रहा है कि 730 का जो एक पहले का रेजिस्टेंस है वो ज़रूर से रिटेस्ट करने आएगा। तो कॉपर मेरे टॉप पिक रहेगी, 720 पे बाय की रिकमेंडेशन रहेगी, टारगेट रहेगा 727 से 730 का और स्टॉप लॉस रहेगा 715 का।
अब दिव्या आप बताइए, कॉपर पे भी आप अपना, अपना व्यू रखें और साथ ही लेड में बताइए क्योंकि लेड काफी दायरे में है, यहां पर क्या करना चाहिए?
कॉपर में हमें एक अच्छी रैली देखने मिली थी कल। एलएमई का जो कॉपर कॉन्ट्रैक्ट है वो ऑलमोस्ट तीन वीक के हाई पे था, 8372 डॉलर पे।
मेन अभी जैसे कि देखा कि कोई ज़्यादा इवेंटफुल है नहीं, नेक्स्ट वीक ही एक बड़ा सा इवेंट है तो साइडवेज ही ट्रेड करेगा, पर bias is toward it will be towards positive क्योंकि डॉलर इंडेक्स भी थोड़ा सा कमजोर हुआ है। कॉपर पर अभी एक 726 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। आज भी अभी मॉर्निंग सेशन में देखा कि वहाँ से प्राइसेस रिट्रेस हुए है, तो जब भी प्राइसेस ये लेवल ब्रेक करता है तो उसके ऊपर ही बाय करके चले। स्टॉप लॉस हम 723 का रखें और टारगेट हम 730 का मेंटेन करें। और लेड की मैं बात करूँ तो एक रेंज में कारोबार हमें करने देख, देखने मिल रहा है। तो जो भी क्लाइंट ट्रेडर्स है जिसको वॉलेटिलिटी ज़्यादा पसंद नहीं है तो लीड में काम कर सकते हैं। 182.5 का जो लेवल है वहाँ पे बाय करें, स्टॉप लॉस हम 181.5 का रखें और टारगेट ऊपर में 183.6 का मेंटेन करें।
चलिए अब वो जिगर, आपकी टॉपिक क्या होगी मेटल में? आज कहाँ क्या खरीदारी करनी चाहिए आज मेटल में?
जिंक में मेरे यहाँ पे बाय कॉल है। सी, हम पिछले चार महीने का अगर हम यहाँ पे जिंक का चार्ट देख रहे हैं तो चार महीनों से लगातार मंथ ऑन मंथ यहाँ पे हमने गिरावट देखी है। दो टू नाइन्टी फाइव वाले जिंक 204, 205 पर सपोर्ट लेके कंसोलिडेट करके थोड़ा बहुत अब पॉजिटिव मोमेंटम दिख रहा है। पोजिशनली अगर भी जिंक में पोजीशन लेनी है, आई थिंक दो सौ तीन, दो सौ, दो सौ तीन या 204 के स्टॉप लॉस से जिंक मिनी में भी पोजीशन ले सकते हैं। टारगेट वुड बी 220, 225। हालांकि इंट्राडे की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, one should go long in zinc June contract at current levels only 209.5 to 210, and stop loss would be 207, target would be 212, 214 also.
Okay, चलिए ले अब बात कर लेते हैं एक अहम खबर की, जीरे को लेकर वो खबर है। और इससे पहले आईएमडी की तरफ से खबर आ रही है कि दक्षिण पूर्वी अरब सागर में चक्रवाती तूफान की संभावना बन रही है। आईएमडी से इस तरह की बात कही गई है और ये एक अहम अपडेट, क्योंकि आईएमडी का अनुमान है कि कल केरल में मॉनसून की एंट्री हो जाएगी, उससे पहले ये चक्रवाती तूफान की जो खबर आईएमडी की तरफ से कही कि पूर्व मध्य और दक्षिण पूर्व अरब सागर में ये तूफान आ सकता है। और कल भी हमने आईएमडी के सीनियर साइंटिस्ट से बात की थी, उनको लगता है कि कल केरल में मानसून की एंट्री हो जाएगी, उसके बाद आगे मानसून को लेकर क्या प्रोग्रेस रहेगा इस पर अब आगे नजर रहेगी। कल पूरी डिटेल्स लेकर आएंगे, कल फिर से हमारे साथ आईएमडी के साइंटिस्ट लाइव होंगे। कल मानसून की एंट्री कब तक होगी केरल में, आगे की क्या दिशा रहेगी मानसून को लेकर, पूरा अपडेट हम आपके लिए लेकर आएंगे। चलिए, लेकिन अब एग्री मार्केट की चाल देख लेते हैं। सबसे पहले आज मसालों की चाल देखेंगे, क्योंकि पैंतालीस हजार के आसपास जीरा है और धनिया लगातार कमजोरी दिखा रहा है। आज छह हजार के आसपास है, इंट्राडे में छह हजार के नीचे भी चला गया था। हल्दी में भी यहां पर कमजोरी दिख रही है पचहत्तर सौ रुपए के नीचे। भाविक बताइए मसालों में क्या करना चाहिए? इन तीनों ही काउंटर में, दो में आज दबाव दिख रहा है, धनिया सपाट है, क्या करें तीनों में?
आई थिंक तीनों में मुझे तो अभी भी वीक ही लग रहा है। देखना चाहिए कि आगे जाके मानसून कैसा हो रहा है, बट एटलीस्ट मुझे लग रहा है कि कहीं अगर सेल करना हो तो एक हल्दी भी कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी धनिया बहुत लो पे चल रहा है, तो यहाँ से बाय तो नहीं दिख रही है, बट अगर सेल की है तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा नहीं है। और जीरे की बात करें तो मुझे लग रहा है जीरा 43 से 46 की एक रेंज बन चुका है। आगे जाके भी मुझे लग रहा है कि एटलीस्ट 10 दिन में कोई बड़ी मूवमेंट नहीं आएगी, तो ट्रेड अगर अपॉर्चुनिटी रहेगी तो एक हल्दी में रहेगी, क्योंकि वहां से 8700 से एक हमने करेक्शन 7400 तक दिख रहा है और मुझे लग रहा है कि ये करेक्शन 7200 तक भी दिख सकता है। तो करंट मार्केट प्राइस से ही मैं रिकमेंड करूंगा कि हल्दी में शॉर्ट कर सकते हैं, 7700 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं और 7100 से 7000 का टारगेट रख सकते हैं।
अब जीरे पर अपडेट देने के लिए हमारे साथ सजन अग्रवाल हैं, दर्शन एग्रो के ऊंझा मंडी से हैं। सर स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। सर जीरे की ग्राउंड को लेकर क्या रिपोर्ट है, किस तरह के अराइवल्स है, एक्सपोर्ट को लेकर किस तरह की डिमांड है, ग्राउंड के डेटा क्या सजेस्ट कर रहे हैं?
जी, अभी जीरे के अंदर क्या है कि फंडामेंटल काफी मजबूत है। आमदनी जो जीरे में ऊंझा मंडी के अंदर आ रही है वो चार से पांच हजार बोरी रोज की आ रही है। उसके सामने डोमेस्टिक डिमांड भी ठीक है और एक्सपोर्ट में जैसे अभी अपने बकरीद आने वाली है तो बांग्लादेश की काफी अच्छी डिमांड बनी हुई है।
सर ये इतने ग्लोबल भाव क्या उतने कॉम्पिटिटिव है, क्योंकि कहा जा रहा है कि इंडिया में भाव ज़्यादा है तो एक्सपोर्ट में दिक्कत हो रही है, क्योंकि ग्लोबल सप्लाई भी बढ़ी है पिछले कुछ दिनों में।
जी जी जी, जैसे कि तुर्की, सीरिया, अफगान की फसल सामने खड़ी है अपने, उनके कोटेशन थोड़े नीचे आ रहे थे, मगर वो पिछले दो तीन दिनों में उनके करीबन ढाई सौ डॉलर के भाव बढ़े हैं और वो क्रॉप एक सात आठ लाख बोरी के आसपास की क्रॉप है, वो इंडिया के मार्केट को कोई इफेक्टिव नहीं करती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके।
तो ऑलरेडी, ऑलरेडी जो कंज्यूम है ऑल, ऑल ओवर वर्ल्ड में जीरे की सप्लाई है वो अपने ऊंझा से ही होनी है।
ओके, डोमेस्टिक अराइवल की क्या स्थिति है सज्जन जी?
अराइवल चार से पांच हजार बोरी पर डे आ रही है।
ऑन एन एवरेज से बताइए, ऑन एन एवरेज जो रहते हैं इस सीजन में आमतौर पर उससे कम या ज्यादा है?
एवरेज काफी, काफी कम है, काफी कम है पिछले सालों की तुलना में।
ओके, और राजस्थान को लेकर क्या रिपोर्ट आ रही है जीरे में अब?
जैसे राजस्थान या राजस्थान की मंडियों में माल नहीं के बराबर आ रहा है, किसी छोटी छोटी मंडियों में 500-700 बोरी के अराइवल है और मोटा मोटी गुजरात की मंडी और राजस्थान की मंडियों का मतलब किसानों के पास से 90% जीरा निकल चुका है, जो कि अभी छोटे व्यापारियों या बड़े व्यापारियों के हाथ में आ चुका है।
हम्म, हम्म। ओके, ओके, अब भाव की बात कर लेते हैं सर।
और, और जी हम्म,
भाव पैंतालीस हजार रुपए के आसपास है वायदा में, हाजिर में भी उसी आसपास में है।
जी
क्या लग रहा है यहाँ से कितनी तेजी की उम्मीद करें? जो खरीदारी करना चाह रहे हैं उनके लिए सलाह देंगे, इस इन भावों पे खरीदे या और गिरावट का वेट करना चाहिए नई खरीदारी से पहले?
जी, इसमें दस रुपए का करेक्शन मार के मान के अभी भी खरीदारी कर सकते हैं, क्योंकि जीरे के भाव के लिए आसमान खुला है।
हम्म, हम्म।
बहुत जल्दी इन फ्यूचर मेरे ख्याल से एक महीने के अंदर अंदर ये जीरा पाँच सौ रुपए ट्रेड करता हुआ वायदा बाजार में दिखाई देगा। ऊपर छह सौ सात सौ कुछ भी भाव हो सकते हैं, कुछ भी कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जीरा इस बार शॉर्ट आइटम है।
ओके, यानी शॉर्ट आइटम है, पचास हजार रुपए जीरे का भाव जल्द ही जा सकता है ऐसा सजन जी को लग रहा है, और साठ हजार भी नामुमकिन नहीं है, हो सकता है कि आगे चलकर, हालांकि ये शॉर्ट टर्म में नहीं बता रहे हैं, तो मामूली और हल्की फुल्की गिरावट आए, करेक्शन में आपको खरीदारी के मौके देखने चाहिए, ये सजन अग्रवाल जी को लगता है। शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला हमारे लिए और ग्राउंड की Report बताई कि क्या चल रहा है।
Thank you sir, thank you.
चलिए बाकी एक और काउंटर है वो है कॉटन, जहां पर आज दबाव दिख रहा है, रिकवरी के बीच में कोशिश हो रही थी। एमसीएक्स पर देखिए करीब करीब एक परसेंट नीचे है कॉटन कैंडी का भाव। भाविक, क्या लग रहा है कॉटन में उनसठ हजार आठ सौ आज एक परसेंट नीचे है, क्या करना चाहिए कॉटन केक में? कॉटन में माफ कीजिएगा,
देखिए कॉटन में 57,000 से 60,500 की एक अच्छी रिकवरी हमने देखने को मिली है और I think अभी मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट टेकिंग भी आ रहा है, आ, क्योंकि आ, बारिश से पहले आ, जो एसोसिएशन है वो अगर हम देखें तो काफ़ी सारे जो कॉटन के ट्रेडर्स है वो अपना माल खाली कर रहे हैं, तो उसकी वजह से अराइवल थोड़ी बड़ी है, तो प्राइसेस थोड़ा मुझे लग रहा है कि करेक्शन और हो सकते हैं। तो यहाँ से एक बार करेक्शन fifty nine, fifty eight, eight hundred से फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड तक दिख सकता है, तो शॉर्ट करके ही चलना चाहिए यहाँ से 60,500 के स्टॉप लॉस से, और नीचे मुझे लग रहा है टारगेट 58,800 से 58,500 तक हमें दिख सकता है।
यहाँ से करीब करीब दो हजार एक की गिरावट और आ सकती है ऐसा भाविक को लगता है। अंठावन हजार या अंठावन हजार पाँच सौ तक दिख सकते हैं। ये एमसीएक्स कॉटन पर भी हुए। कॉटन केक भी हालांकि बीच में रिकवरी की कोशिश हो रही थी, पिछले हफ्ते सत्ताईस सौ के आसपास भी भाव गया था और फिर से गिर गया। आज भी एक परसेंट नीचे है कॉटन केक, पच्चीस पचास के आसपास है। क्या लग रहा है भाविक यहाँ पे कॉटन केक में?
देखिए टेक्निकली मुझे लग रहा है कि 2530 के नीचे जाता है तो यहाँ से 2450 तक के भी टारगेट आ सकते हैं, तो एक बार वेट कीजिए, अगर 2530 के नीचे ट्रेड करता है तो शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं 2450 के टारगेट के लिए, और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 2580 का। तो क्योंकि 2530 का एक अच्छा सपोर्ट आ रहा है तो एक बार वेट करना चाहिए, अगर उसके नीचे ब्रेकडाउन ले आती है तो शॉर्ट पोजीशन लेनी चाहिए।
पूरी तरह से टेक्निकल है ये, हाजिर डिमांड या सप्लाई को लेकर नहीं है, पूरी तरह से टेक्निकल व्यू है, सिर्फ एक्सचेंज में जो ट्रेड करते हैं उनके लिए ये राय है। चलिए अब बात कर लेते हैं ग्वार सीड और ग्वारगम, जहां पर आधे परसेंट तक की तेजी दिख रही है। दस हजार सात सौ पे ग्वारगम और पांच हजार चार सौ पच्चीस के आसपास ग्वार सीड है। क्या करना चाहिए ग्वारगम और ग्वार सीड में भाविक?
दोनों में बाई चाहिए क्योंकि दोनों अगर देखें तो जो रेंज है वो नीचे की रेंज के करीब ही चल रहा है सपोर्ट के यहाँ। और मुझे लग रहा है कि आगे जाके तभी वीक हो सकती है कि अगर नॉर्मल मानसून आ सकता है। अभी अगर 15 डेज के बाद पता चलेगा कि मानसून कैसा रहेगा, तो तब तक के लिए मुझे ज़्यादा मेजर करेक्शन नहीं लग रहा है, बट हाँ रिस्क रिवॉर्ड से यहाँ से लॉन्ग करने की ज़्यादा अच्छा दिख रहा है मार्केट। तो करंट मार्केट प्राइस से ही मैं गुआ सीड में बाय की रिकमेंडेशन करूंगा 5550 के टारगेट के लिए, और नीचे स्टॉप लॉस रहेगा 5350 का। और सेम अगर गुआर गम की भी बात करें तो गुआर गम में भी मुझे लग रहा है करंट मार्केट प्राइस से ही बाय कर सकते हैं 10,500 स्टॉप लॉस से, और ऊपर में टारगेट रख सकते हैं 11,100 का।
भाविक आपका, दिव्या आपका और जिगर आपका, आप लोगों ने वक्त निकाला। मुनाफे की मंडी में फिलहाल इतना ही। ब्रेक के बाद आपके लिए एफएनओ जंक्शन। नमस्कार।